जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर संग्राम पाटील इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। साथियों, दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ सबको। हालाँकि ये प्योरली स्पिरिचुअल फेस्टिवल होता है हमारे भारत की सभ्यता का, लेकिन आजकल इसमें जो पाखंड घुस गया है और ये पाखंड सिर्फ सामान्य जो गृहस्थ जो लोग होते हैं उन तक सीमित नहीं रहा है। ये साधु, खुद को योगी, संत कहलाने वाले ये जो लोग हैं, इनमें भी, इनके भी जीवन में ये पाखंड अब इतना प्रवेश कर चुका है कि इसका जो विभत्स रूप हम देख रहे हैं, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है उत्तर प्रदेश के आज के चीफ मिनिस्टर अजय बिष्ट, जिनका नाम योगी आदित्यनाथ भी कहा जाता है। वैसे तो मुझे ऑब्जेक्शन है कि योगी जो है इनके नाम से हट जाना चाहिए, क्योंकि ये गोरखनाथ की परंपरा से जो संन्यासी साधु हुआ करते थे पास्ट में, ये सही माने में संन्यासी योगी हुआ करते थे। इनको संसार की जो बातें चलती है, घरेलू बातें हो या राजनीति हो या गुनहगारी हो या जो भी व्यवहार चलते हैं, इनमें ये लोग सहभागी नहीं होते थे। ये अपना सिर्फ लोगों को अध्यात्म सिखाते थे और खुद आध्यात्मिक बनकर जीवन जी-, जीते थे। लेकिन बाद में ये जो पाखंड है इन साधुओं में, इन योगियों में, भिक्षुओं में, ये इतना बढ़ गया कि ये लोग राजनीति में दिलचस्पी लेने लगे, ये राजनीति में पार्टिसिपेट करने लगे और ये इत-, यहाँ तक बढ़ गए कि ये राजनीति के जो बड़े-बड़े पद होते हैं ये भी लेने लगे। और आजकल हम ये देखते हैं अलग-अलग साधु, साध्वी, योगी ये राजनीति में मंत्री, मुख्यमंत्री तक बन गए हैं। उत्तर प्रदेश उस-, उसका उदाहरण है। तो दिवाली के बारे में मैं सुन, अ, एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था। आचार्य सत्यनारायण गोयनका ये विपश्यना के बहुत बड़े आचार्य थे, ये अध्यात्म सिखाते थे और ये सिर्फ विद्या सिखाते थे अंदर जाने की। इन्होंने कहा था दिवाली के बारे में कि वैसे तो जब धम्म का या धर्म का उजा-, जा-, जागरण होता है, ये धर्म जागृत हो जाता है मन के अंदर, तो उससे मन के अंदर जो अंधेरा होता है निगेटिविटी का, ये चला जाता है और उजाला आ जाता है और दिवाली का यही मतलब होता है। लेकिन हम जब धर्म ही भूल जाते हैं, हम धम्म को ही भुला देते हैं, तो हम ऐसा मानते हैं कि ये जो माला हम दीपों की लगा देते हैं, ये माला लगाने से जो उजाला बाहर फैल जाता है, यही धर्म का उजाला है और यही अज्ञान के या दुख के या पाप के अंधकार को मिटा देगा। इस तरीके की हमारी मान्यता हो जाती है और इसी की वजह से ये पाखंड चलते हैं, फिर लाइटिंग चल जाती है और ये कमर्शियलाइजेशन हो जाता है। तो ये जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इनको ये लगता है कि जितने लाख दिए हम जलाएँगे उतना ही अध्यात्म जागृत हो जाएगा, उतना ही धर्म जागृत हो जाएगा और उतना लोगों का भला होगा और उनका भी भला होगा। तो ये बिल्कुल पाखंड वाली बात है, अंधविश्वास वाली बात है, दिखावे की बात है। जो खुद को योगी कहलाने वाले और वो भी गोरखनाथ जी के जो पंथ के लोग हैं, उनको ये शोभा नहीं देती है। बिल्कुल उनकी प्रथा का ये अपमान है। और इन्हीं पाखंड की वजह से जो भी ऐसे पाखंड चलते हैं, उनको गोरख धंधा नाम का एक नाम ये जो मनुवादी लोग थे उस वक्त के उन्होंने दे दिया था। ये तो अपमानित करने के लिए घृणा से लिया हुआ नाम था, लेकिन ऐसी पाखंड चलती है, इन्हीं की वजह से ऐसे नाम मिल जाते हैं। और ये जो निगेटिविटी जो आ जाती है पाथ में, धर्म के पाथ में, धम्म के पाथ में, इन्हीं लोगों की वजह से आ जाती है। और ये 25 लाख दिए जलाते हैं तो ये जो इनका जो बर्ताव जो है, रहन सहन जो है, ऐसा दिव्य है, ऐसा श्रीमंत है, ऐसा अमेरिका है कि जो योगी को शोभा नहीं देता है। इनका बर्ताव जो है, इसमें अध्यात्म होना चाहिए, इनके रहन सहन में गरीबी होनी चाहिए और इनके जो बर्ताव है इसमें इसमें अमीरी होनी चाहिए। मतलब जो आध्यात्मिक जो उनका आचरण है उसमें वो श्रीमंत होने चाहिए। लेकिन ये तो रहन सहन में श्रीमंती इनके प्रतीत होती है और बर्ताव में बिल्कुल गरीबी, आध्यात्मिक क्षेत्र में बिल्कुल गरीबी दिखाई देती है, बिल्कुल अज्ञान दिखावा है लोगों का। ये पैसा है, टैक्स का पैसा, और ये योगी उड़ा रहा है अपने राजनीति में, अपने दिखावेपन में, अपने सुपरफिशियल जो पाखंड होते हैं उनमें। और फिर वो दिए जो जलते हैं, उनका जो ऑयल होता है, वो जो तेल होता है, उसको जमा करने के लिए वहाँ के गरीब जो दरिद्री लोग हैं, वो बच्चे हैं, वहाँ पर वो घूमते हैं। तो इस तरीके का जो पाखंड है, ये ये बिल्कुल निगेटिव प्रदर्शन होता है। दुनिया में कहीं भी नहीं होता है कि गरीब लोग इस देश में सबसे ज़्यादा दुनिया के हैं, भुखमरी में सबसे निचले जो लो देश है, दस देश, उसमें हमारा नंबर है। अस्सी करोड़ जनता जो है, इसको सरकार इसी की वजह से खाना दे रही है मुफ्त में। और दूसरी तरफ एक ऐसा योगी का नाम लेकर मुख्यमंत्री बना है जो इतने हजार लीटर का जो खाद्य तेल है वो बर्बाद कर देता है। तो ये बंद हो, ऐसा मेरा मानना है। जय हिंद साथियों।